Pakistani महिला seema haider भले ही seema sachin बन गई हो, लेकिन अभी भी जांच एजेंसियों की वजह से उन्हें क्लीन चिट नहीं मिल पाई है। उसकी वजह ये मानी जा रही है क्योंकि जांच अभी भी चल रही है, खुफिया एजेंसियां जांच कर रही हैं। वहीं कानूनी रूप से अगर माने तो इस पूरी प्रक्रिया में सीमा को डिपोर्टेशन सेंटर भेजा जाना था, लेकिन ये कहा जा रहा है कि सीमा ने ये दावा किया कि उसने Sachin से शादी कर ली और उसके साथ ही उसके चार छोटे छोटे बच्चे थे, इसी वजह से seema haider को डिपोर्टेशन सेंटर नहीं भेजा गया। अगर कानूनी जानकारों की माने तो उनके मुताबिक जब भी किसी को अवैध रूप से भारत में घुसने के बाद पकड़ा जाता है या दाखिल होने के बाद गिरफ्तार किया जाता है तो उसे सबसे पहले डिपोर्टेशन सेंटर भेजा जाता है, जहां पर उसे पूरी तरह से डिपोर्ट हो करने की तैयारी की जाती है। लेकिन यहां पर seema haider के मामले में बिल्कुल इसका उलट हुआ है, क्योंकि seema haider को जब गिरफ्तार किया गया था तो उसके बाद उसकी गिरफ्तारी के बाद उससे पूछताछ की गई थी और उसके बाद उसे गिरफ्तार करके जमानत दे दी गई थी, लेकिन उसे डिपोर्टेशन सेंटर नहीं भेजा गया था। ये कहा जा रहा है कि उसके ऊपर जासूस होने का शक था, क्योंकि वो पाकिस्तानी जासूस ना हो, इसकी इसी शक की वजह से एजेंसियां लगातार उसकी निगरानी कर रही थी, उसकी जांच कर रही थी और इसी वजह से उसे डिपोर्टेशन सेंटर नहीं भेजा गया था, क्योंकि ये माना जा रहा था कि हो सकता है कि डिपोर्टेशन सेंटर से वो कहीं फरार ना हो जाए। लेकिन seema haider के मामले में अब जांच जो है वो खुफिया एजेंसियां कर रही हैं, यानी भारतीय खुफिया एजेंसियां जब तक जांच में क्लीन चिट नहीं देंगी seema haider को बिल्कुल भी यहां से जाने नहीं दिया जाएगा। और सबसे अहम चीज यही है कि डिपोर्टेशन डिपोर्टेशन सेंटर में जो अगर किसी को गिरफ्तार करके रखा जाता है तो उसका पूरी तरह से ब्यौरा रखा जाता है, लेकिन यहाँ पर सीमा के साथ चार छोटे छोटे बच्चे थे, उन्हें अलग नहीं किया जा सकता था। शुरुआती दौर में जब seema haider को गिरफ्तार करके जेल भेजा गया था तीन दिन के लिए, तो उस दौरान seema haider के बच्चों को कोर्ट की तरफ से सुरक्षा दी गई थी और जो उन्हें बाल जो सुरक्षा गृह है वहां पर रखा गया था। लेकिन उसके बाद वो seema haider के साथ दोबारा से जुड़ गए थे, क्योंकि seema haider उन बच्चों के बगैर कहीं नहीं जा सकती थी, क्योंकि छोटे मासूम बच्चे थे। अब ये कहा जा रहा है सूत्रों के मुताबिक कि अगर इस पूरे मसले पर खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट आती है तो seema haider को डिपोर्ट किया जा सकता है। ये खबर इसलिए आ रही है क्योंकि ये बड़ी खबर है seema haider पर। seema haider जिस तरह से अब तक रहते हुए आई है, उसने अपने को भले ही seema sachin मान लिया हो और हिंदुस्तानी रीति रिवाजों को seema haider लगातार बनाकर वीडियो के जरिए लोगों तक पहुंचा रही है, लेकिन seema haider पर अभी भी तलवार लटकी है कि क्या उसे डिपोर्ट किया जाएगा या नहीं। लेकिन सूत्र बताते हैं कि जिस तरीके से जांच पूरी होगी तो उसके बाद उसे डिपोर्ट किया जा सकता है। हालांकि seema haider की तरफ से उनके जो एडवोकेट हैं वो लगातार उन्हें भारत का नागरिक भारत की नागरिकता देने के लिए आवेदन कर चुके हैं, लेकिन अभी भी जिस तरह से जांच चल रही है उस पूरे मसले पर seema haider के बारे में कुछ नहीं किया जा सकता। कानूनी जानकार मानते हैं कि आ, जो भी कुछ हुआ है उस पूरे मामले में ए टी एस और यू पी पुलिस की तरफ से जांच अब आगे बढ़ गई है। अब भारतीय एजेंसियां जांच कर रही हैं, जिनमें इंटेलिजेंस अपने तरीके से तरीके से इनपुट इकट्ठा कर रही है, साथ ही जो दूसरी एजेंसियां वो जांच कर रही हैं। लेकिन seema haider को क्लीन चिट अभी तक किसी भी एजेंसी ने नहीं दी है। हालांकि यू पी पुलिस और यू पी ए टी एस इस पूरे मामले में अब तक जांच कर चुकी थी, लेकिन अब जो जांच चल रही है वो एजेंसियां कर रही हैं और एजेंसियां अगर जांच पूरी कर लेती हैं तो उसके बाद उसे डिपोर्टेशन सेंटर भेजा जाता है। और इसीलिए यहाँ पर seema haider को Sachin मीणा के घर में इसलिए रखा गया क्योंकि एक तो वो पुलिस की निगरानी में रहेगी, वहीं ग्रेटर नोएडा में लगातार जो एजेंसियां हैं उस पर नजर बनाए रखे हुए हैं। डिपोर्टेशन सेंटर में वो फरार हो सकती थी या उस पर हमला हो सकता था और इसी वजह से सीमा को Sachin मीणा के घर में भी पुलिस सुरक्षा मिली हुई है। पुलिस के दो जवान हर पल वहां पर चौबीस घंटे मौजूद रहते हैं और वो बारीकी से उस पर नजर रखते हैं। लेकिन ये बड़ी खबर इसलिए आ रही है डिपोर्ट करने की क्योंकि जो प्रक्रिया है अब वो दो महीने से ऊपर हो चुकी है और एजेंसियां अगर क्लीन चिट देती हैं तो उसके बाद डिपोर्टेशन किया जा सकता है, डिपोर्टेशन सेंटर में भेजा जा सकता है। ये प्रक्रिया यहाँ पर बता रही है। लेकिन अभी भी सीमा का जो भविष्य है वो किस तरीके से, क्या वो पाकिस्तान वापस भेजी जाएगी या हिंदुस्तान में उसे नागरिकता जो देने की कवायद यहाँ पर चल रही है वो वो पूरी होगी, क्योंकि अभी भी कई तरीके से आरोप लग रहे थे, कई तरह से तरीके से बातचीत हो रही थी, कई तरह से सवाल उठाए जा रहे थे कि seema haider जिस तरह से पाकिस्तान से नेपाल होते हुए भारत में दाखिल हुई थी, उसके बाद अब उसको अभी तक डिपोर्ट क्यों नहीं किया गया। और कई तरह के सवाल थे कि डिपोर्टेशन सेंटर में ही हर किसी विदेशी को भेजा जाता है। जब भी कोई विदेशी भारत में अवैध रूप से दाखिल होता है या उसके पास वीजा नहीं होता है तो उसे गिरफ्तार करके या फिर हिरासत में लेकर उसे डिपोर्टेशन सेंटर भेजा जाता है, ताकि जब तक डिपोर्टेशन सेंटर में उसके सही दस्तावेज या फिर जो दूतावास से उसका संपर्क करने का जो ब्यौरा होता है वो सारा पूरा नहीं होता तब तक उसे डिपोर्ट नहीं किया जाता। उसके बाद जब सब कुछ उसे हासिल हो जाता है तो उस पूरी जांच को करने के बाद उसे डिपोर्टेशन सेंटर के बाद उसे उसी देश में वापस भेजा जाता है जहां से वो आया है। और seema haider मामले में अभी तक उसका डिपोर्ट नहीं होना ये बता रहा है कि कहीं ना कहीं जांच जो है अभी तक पूरी नहीं हुई है। और जब तक जांच पूरी नहीं होती seema haider के मामले में, क्योंकि वो पाकिस्तान से ताल्लुक रखती हैं, पाकिस्तान से वो आई है, तो इसीलिए seema haider मामले की जांच जो है पूरी बारीकी से की जा रही है और एजेंसियां कोशिश कर रही हैं कि इस जांच को आ, कम से कम समय में किया जा सके। लेकिन अभी तक लगभग ढाई महीने से ज़्यादा हो गया है और कोशिश यहाँ पर एजेंसियों की यही है कि वो जल्द से जल्द जांच को पूरा कर सके। अगर जांच पूरी होती है तो क्या उसके बाद seema haider का डिपोर्ट होना तय है, ये अभी भी सवाल बना हुआ है, क्योंकि जिस तरह से सीमा पर आरोप लगे थे कि वो एक पाकिस्तानी जासूस हो सकती है और वो यहाँ से यहाँ पर सिर्फ Sachin मीणा का इस्तेमाल करके आगे बढ़ जाएगी और इसी वजह से वो यहाँ पर की नागरिकता भी मांग रही है। लेकिन जब एजेंसियों की जांच चल रही है तो एजेंसियों की जांच पर अभी भी उसका परिवार टिका हुआ है। हर कोई ये सोच रहा है कि जब तक जांच पूरी नहीं होती, जब तक क्लीन चिट नहीं मिलती, तब तक कदम को आगे ना बढ़ाया जाए। लेकिन क्या जब जांच पूरी हो जाएगी तो ये सवाल भी अभी बना हुआ है कि क्या seema haider को भारत की नागरिकता नहीं मिलेगी या मिलेगी। अगर नहीं मिलती है तो उसे डिपोर्ट किया जाना तय है और इसी वजह से सीमा अभी भी पशुपेश में बनी हुई है।